Hello everyone, welcome to OOkul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस full course on environment by Shankar IAS Academy को हम लोग आगे बढ़ाएंगे। chapter 16 को लेकर हम लोग बात कर रहे हैं जो है Conservation Efforts को, और पिछले तीन पार्ट्स में हम लोगों ने टाइगर के बारे में बात कर ली है, एलिफेंट के बारे में बात कर ली है, और स्पेसिफिकली पिछले पार्ट में हम लोगों ने जो है वल्चर्स को लेकर जो है बहुत ही डिटेल में अपना डिस्कशन किया है कि वल्चर्स की जो पॉपुलेशन है उसको किस चीज़ से खतरा है, डाइक्लोफिनेक के बारे में हमने जाना, और उसके बाद हमने जाना कि किस तरीके से उनको कंजर्व किया जा सकता है। जैसे कि हमने वल्चर सेफ्टी जोन के कंसेप्ट के बारे में सुना और हमने जाना अबाउट द वल्चर रेस्टोरेंट्स, ठीक है, किस तरीके से इनकी ब्रीडिंग वगैरह कराई जाएगी, वो सारी बातें जो है हमने पिछले पार्ट में जानी है। आज के पार्ट में हम लोग जो है कुछ और इम्पोर्टेंट स्पीशीज़ के बारे में बात करेंगे, जैसे कि हमारा रहेगा snow leopard को लेकर, वन हॉर्न राइनोसेरस को लेकर, इस तरीके की चीज़ें जो है हम आज बात करेंगे, और भी कुछ स्पीशीज़ जो है वो रहेंगी। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एज यूजुअल फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि जो लोग इस कोर्स को फॉलो कर रहे हैं, इस video सीरीज़ को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का जो फ़ायदा है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं उन लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारी तरफ से जो भी नया video पोस्ट हो उसकी नोटिफिकेशन वगैरह आपसे मिस ना हो, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आप लोग इस पूरी की पूरी video सीरीज़ का जो फुल कोर्स है अगर उसमें एनरोल करना चाहते हैं तो उसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, उसके थ्रू आप लोग जाके कर सकते हैं। उस फुल कोर्स पे एनरोल करने के फ़ायदे क्या-क्या हैं? उसके फ़ायदे ये हैं कि आपको सारे के सारे जो वीडियोस हैं वो एड फ्री, बिना किसी एडवर्टाइजमेंट वगैरह के मिल जाएंगे। साथ ही साथ chapter wise notes, chapter wise quizzes आप लोगों के लिए जो है वहाँ पर अपडेट किए जा रहे हैं। तो इसलिए अगर आप उस कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं तो उसका जो लिंक है वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसके थ्रू जाके आप लोग जो है कोर्स में एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फिलहाल हम लोग जो है अपना discussion on chapter 16 conservation efforts part 4 के साथ स्टार्ट करते हैं। देखिए आज हम जो पहले स्पीशीज की बात करेंगे वो रहेगा वन हॉर्न्ड राइनो, ठीक है, वन हॉर्न्ड राइनो। इसमें देखिए जो इंडियन राइनो विजन है 2020, ये चीज क्या थी? Indian rhino vision 2020 implemented by the department of environment and forest Assam with the Bodo autonomous council as an active partner, ठीक है। तो क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है कि इंडियन राइनो विजन 2020 में जो है किन लोगों ने पार्टिसिपेट किया था या किन लोगों ने इस प्रोग्राम को इंप्लीमेंट किया था। तो सबसे पहला है department of forest and environment, environment and forest Assam, और साथ ही साथ इसमें एक्टिव पार्टनर कौन रहा था? द बोडो ऑटोनॉमस काउंसिल, ठीक है। प्रोग्राम को सपोर्ट किया जाएगा by W W F India, that is World Wildlife Federation of India.
ठीक है। इसके बाद W W F areas, that is Asian rhino and elephant action strategy programme, the international rhino foundation, save the rhino campaign of zoological institutions world wide and a number of local NGOs. तो इन सब के द्वारा जो है इस प्रोग्राम को क्या किया जाएगा, सपोर्ट किया जाएगा, ठीक है। अब इस प्रोग्राम का जो विजन है वो क्या है, the vision of this programme is to increase the total rhino foundation in Assam from about 2000 to 3000 by the year 2020 and to ensure that these rhinos are distributed over at least 7 protected areas to provide long-term viability of the one horned rhino population, ठीक है। तो पहली बात तो ये की जा रही है कि पॉपुलेशन जो है राइनो की जो पूरी पॉपुलेशन है उसको 2000 से बढ़ाकर 3000 करने की बात की जा रही है। और दूसरी बात ये की जा रही है कि जो ये पॉपुलेशन बढ़ेगी ये कम से कम 7 प्रोटेक्टेड एरियाज में होनी चाहिए, यानी कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही जगह पर हो, यानी कि जो उनका डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी एक बड़े एरिया में होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद ऐसा करने की बात क्यों की गई है, अब ये देखिए, Concentrating so many rhinos in a single protected area like Kaziranga exposes the species to risk of calamities, that is epidemics, floods, massive poaching attempts. Further, rhinos in Pobitora have exceeded carrying capacity and numbers must be reduced to protect the habitat and to mitigate the increasing rhino human conflict. सब ऑब्वियस सी बात है, ये चीज आपके मन में आ भी सकती है कि ठीक है राइनो की पॉपुलेशन बढ़ाने की बात हम कर रहे हैं 2000 से 3000, वो तो ठीक है, लेकिन ऐसा क्यों है कि एटलीस्ट 7 प्रोटेक्टेड एरियाज में ये डिस्ट्रीब्यूटेड होने चाहिए? तो उसका रीजन यहां पर दिया गया है, ठीक है। यहां पर एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, इसका नाम आप ध्यान रखेंगे, that is Kaziranga national park, ठीक है। ये वन हॉर्न राइनोसेरस के लिए बहुत फेमस है, यहाँ पर ये बहुत ज्यादा पाया जाता है। तो इसमें क्या लिखा गया है कि अगर मान लीजिए सारे के सारे जो स्पीशीज हैं या जो सारी की सारी पॉपुलेशन है अगर वो एक ही जगह पर रहती है, तो वहां पर अगर मान लीजिए कभी कोई एपिडेमिक आता है, ठीक है, कोई महामारी फैलती है, कभी कोई बाढ़ आती है, या फिर मैसिव पोचिंग अटेम्प्ट्स होते हैं, पोचिंग अटेम्प्ट मतलब उनका शिकार वगैरह अगर किया जाता है, तो उसकी वजह से क्या है कि एक ही जगह पर अगर ये चीजें आ रही हैं तो उस पूरे के पूरे एरियाज में जितने भी पॉपुलेशन होगी उन सभी को नुकसान पहुंचेगा, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि यहाँ पर जो राइनोज हैं वो कैरिंग कैपेसिटी से ज्यादा है। कैरिंग कैपेसिटी का मतलब क्या है कि वहां पर उनके रहने के लिए, घूमने फिरने के लिए, उनके खाने पीने के लिए जो कैपेसिटी है उससे ज्यादा वहां पर ये रह रहे हैं और इसीलिए इनको वहां से कम करने की जरूरत है, ठीक है। इस बात का आप समझिएगा। राइनो स्पीशीज की बात यहां पर जो की जा रही है that is your greater one horn rhino, जिसको राइनोसेरस यूनिकॉर्न्स भी बोला जाता है, ठीक है। एक्टिविटीज क्या क्या करने की बात की जा रही है, that is anti poaching monitoring की जाएगी, ट्रांसलोकेशन किया जाएगा और कम्युनिटी कंजर्वेशन भी किया जाएगा, ठीक है। ट्रांसलोकेशन जो है ये बैकबोन है I R V 2020 programme का, इंडियन राइनो विजन जो 2020 प्रोग्राम है उसका ट्रांसलोकेशन मतलब एक जगह से दूसरी जगह ले जाना, इसका एक मेन बैकबोन है, ठीक। The goal set was to populate the potential rhino habitat areas identified, जैसे कि Manas national park, Dibru Saikhowa wildlife sanctuary, Laokhowa Buru Bura Chapori wildlife sanctuary with a viable population of rhino through translocations from Kaziranga national park and Pobitora wildlife sanctuary. तो इसमें यही बोला गया था कि यहाँ से, मतलब ये काजीरंगा नेशनल पार्क और पाबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वहाँ से इन राइनोसेरस की पॉपुलेशन जब बढ़ेगी तो उनको वहाँ से हटा के इन जगह में ले जाया जाएगा। कहाँ पर? मानस नेशनल पार्क में, डिब्रू साइखोवा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में और लाओखोवा बुरा चपोरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, ठीक है। मानस नेशनल पार्क जो है उसको फर्स्ट साइट आइडेंटिफाई किया गया है फॉर ट्रांसलोकेशन ऑफ राइनोस, तो इसलिए इसको ध्यान रखेंगे, Manas national park in Assam, ठीक है, आसाम में ये है। काजीरंगा भी हालाँकि वहीं पर है, लेकिन मानस में इसको ट्रांसलोकेट करने की बात की जा रही है और फर्स्ट साइट ये है, ठीक। 10 rhinos have been released into Manas since 2008। 2008 से अगर हम बात करें तो मानस नेशनल पार्क जो है वहाँ पर 10 राइनोस को रिलीज किया जा चुका है। 10 more rhinos will be moved from Kaziranga National Park before the end of the year, ठीक है। और जो 10 राइनोस वगैरह है वो यहाँ पर लिए जाएँगे। ये वैल्यू जो है वो आप लोगों के लिए ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है कि 2008 में कितने ले गए, 2010 में कितने ले गए, बस ये समझना जरूरी है कि काजीरंगा नेशनल पार्क जो है वो इनका एक मेन जगह है जहाँ पर ये पाए जाते हैं, वहाँ से इनको अलग-अलग जगह पर ट्रांसलोकेट करने की बात की जा रही है। और मानस नेशनल पार्क जो है वो फर्स्ट साइट है which was selected for translocation of rhinos, ठीक है। आप किस साल में कितने ले गए, इस साल 10 ले गए, आज एक ले गए, कल 2 ले गए, उससे आपको उतना ज्यादा मतलब नहीं है, ठीक है। Translocating rhinos will help to create a viable population of this threatened species. और ट्रांसलोकेट करने से क्या होगा, मैंने आपको वही बताया कि अगर किसी एक एरिया में है और उस एरिया में अगर कभी कोई एपिडेमिक महामारी आती है या फिर आपका कभी कोई फ्लड आती है या कोई और नेचुरल कैलामिटीज है या कोई ह्यूमन एक्टिविटीज है इस तरीके की जो इनको नुकसान पहुँचा रही है, पोचिंग वगैरह, तो उससे इनको बचाया जा सकता है, ठीक है। तो this is all about your one horn rhinoceros और उसको लेकर क्या इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं वो। चलिए इसके बाद हम अगले की बात करते हैं, that is project snow leopard, ठीक है। snow leopard जो है that is also called as a mystical apex predator, ठीक है। snow leopard एक ग्लोबली एंडेंजर्ड स्पीशीज है। Merely 7500 are estimated to be surviving over 2 million square kilometres in the Himalaya and Central Asian mountains where they are facing tremendous human pressures, ठीक है। सिर्फ साढ़े सात हजार ही जो है वो माना जाता है कि यहाँ पर पाए जा रहे हैं, कहाँ पर? हिमालय में और सेंट्रल एशिया के जो माउंटेन्स हैं वहाँ पर, ठीक। India is perhaps home to 10% of the global population in less than 5% of its global range, thus having a substantial proportion of its global population. यानी कि जो यहाँ पर एरिया की बात की जा रही है 2 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर में साढ़े सात हजार, ठीक है, तो साढ़े सात हजार का 10% कितना हो जाएगा, साढ़े सात सौ ठीक है। और इस 2 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर में से 5% के एरिया पर इंडिया में लगभग 750 यानी कि 10% जो है वो इंडिया में पाए जा रहे हैं, ठीक है। अब इंडिया में कहां कहां पर पाए जाते हैं देखिए, in Indian Himalayas high altitude areas located above the forest, ठीक है, जो हमारा एल्पाइन मीडोज और कोल्ड डेजर्ट के एरियाज है फॉरेस्ट से ऊपर वहां पर पाए जाते हैं। Areas above 3000 metre broadly constitute snow leopard range in India, ठीक है, 3000 मीटर से ऊपर की जो ऊंचाई है वहां पर ये जनरली पाए जाते हैं। In the 5 Himalayan states of Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Sikkim and Arunachal Pradesh, ठीक है, यहां पर ये पाए जाते हैं, ठीक। Most snow leopards occurring in China followed by Mongolia and India. तो सबसे ज्यादा कहां पर पाए जाते हैं? चाइना में, उसके बाद मंगोलिया में और फिर इंडिया में। India is believed to have between 400 to 700 snow leopards in the 5 Himalayan states, though these estimates are not precise. ठीक है, ऊपर जैसे उन्होंने 10% लिखा था तो 7,500 का 10% इज 750, ठीक है, उसके आसपास है। और इसमें बोला गया है कि इनका कोई एक प्रिसाइज एस्टिमेट यानी कि एग्जैक्ट एस्टिमेट तो नहीं पता, लेकिन 400 से 700 के आसपास इसमें हो सकते हैं, ठीक है। अब इनको नुकसान किस चीज से है? Threats posed due to competition with the livestock, जो लाइव स्टॉक है उससे कंपटीशन इनको मिल रहा है, डिग्रेडेशन हो रहा है, साथ ही साथ पोचिंग हो रही है और लोकल एक्सटिंक्शन भी इनका हो रहा है। तो इन्हीं सब चीजों से लड़ने के लिए, निपटने के लिए जो है Project Snow Leopard लाया गया है जनवरी 2009 में। ये एक इंडियन इनिशिएटिव है for strengthening the wild life conservation in the Himalayan high altitudes. Himalaya का जो हाई एल्टीट्यूड्स है यानी कि जो ज्यादा ऊंचाई वाले इलाके हैं वहां पर वाइल्ड लाइफ Conservation को यानी कि जो वन्य जीव संरक्षण है उसको स्ट्रेंथन करने, उसको मजबूत करने के लिए ये एक इंडियन इनिशिएटिव है, that is project snow leopard, ठीक है। एम क्या है? To promote a knowledge based and adaptive conservation framework that fully involves the local communities who share the snow leopards range in conservation efforts. तो यानी कि लोकल कम्युनिटीज के इन्वॉल्वमेंट की बात यहाँ पर की जा रही है, ठीक है। और लोकल कम्युनिटीज का भी जो है वो रोल रहेगा किसमें? Conservation efforts में। गोल क्या है? To safeguard and conserve India's unique natural heritage of high altitude wild life populations, ठीक है। जो हाई एल्टीट्यूड की वाइल्ड लाइफ पॉपुलेशन है उसको क्या करना है? कंजर्व करना है, उसको बचाना है। And their habitats by promoting conservation through participatory policies and action. तो पार्टिसिपेटरी पॉलिसीज मतलब आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर क्या हो गया, जो ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट है, ठीक है, जो कम्युनिटी लेड इन्वॉल्वमेंट है वो यहाँ पर बढ़ जाएगा, ठीक है। इसके बाद लोकेशन की अगर हम बात करें तो मैंने आपको बता दिया कि जो 5 हमारी हिमालयन स्टेट्स हैं, ठीक है, वहां पर है, that is All biologically important landscapes in the Himalayan high altitudes in the state of Jammu and Kashmir, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Sikkim and Arunachal Pradesh. Project Snow Leopard जो है it is designed for all biologically important habitats within the snow leopards range irrespective of their ownership. यानी कि वो प्रोटेक्टेड एरियाज हैं चाहे कॉमन लैंड है, उससे फर्क नहीं पड़ता, जो भी इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकली इंपॉर्टेंट हैबिटेट्स हैं snow leopard के रेंज में, यानी कि जहां पर snow leopard पाया जाता है, ठीक है। मैंने आपको बताया कितने से है, 3000 मीटर से ऊपर की ऊंचाई में, तो वहां पर बेसिकली ये प्रोजेक्ट जो है वो लॉन्च किया गया है, ठीक है। Forming an estimated one lakh twenty nine thousand square kilometer within India, these areas generally comprise the non-forested or sparsely forested high altitude regions of the Himalaya and Trans-Himalaya above elevations of 3000 meter in the Western Himalaya and above 4000 meter in the Eastern Himalayas. ठीक है, जो ईस्टर्न हिमालयाज मतलब आपका जो सिक्किम और इधर का एरिया है, अरुणाचल प्रदेश वाला, that will be the part of Eastern Himalayas, और बाकी जो आपका जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड और जो आपका ये है हिमाचल प्रदेश वाला, that will be the Western Himalayas, यानी कि वहां पर 3000 मीटर से ऊपर की ऊंचाई में और ईस्टर्न हिमालयाज में 4000 मीटर की ऊपर की ऊंचाई पर, ठीक है, वहां पर। और मैंने आपको बताया कि जहां पर जनरली जो फॉरेस्ट है उससे ऊपर, ठीक है, यानी कि आप उसको कह सकते हैं जो फॉरेस्ट लाइन होती है उससे ऊपर पाए जाते हैं, जहां पर या तो नॉन फॉरेस्टेड है, यानी कि यहाँ पर या तो फॉरेस्ट है ही नहीं, जंगल है ही नहीं, या फिर स्पार्सली फॉरेस्टेड है, ठीक है, यानी कि काफी वहां पर क्या है, घने जंगल बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अब सवाल यह पैदा होता है कि ये high altitude ecosystem को हमें कंजर्व करना क्यों है। देखिए, the high altitude of India, यानी कि 3000 मीटर से ऊपर की ऊंचाई, including the Himalaya and the trans Himalaya biogeographic zones, support a unique wild life assemblage of global conservation importance. ठीक है, वहां पर इस तरीके की कुछ यूनिक वाइल्ड लाइफ है जो कि ग्लोबल कंजर्वेशन इंपॉर्टेंस की है, मतलब ग्लोबल कंजर्वेशन के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहां पर कुछ highly endangered population of species पाई जाती है, जैसे कि snow leopard है, ठीक है, टू स्पीशीज ऑफ बेयर्स है, वुल्फ है, रेड पांडा है, माउंटेन ungulates है जैसे कि wild yak, chiru, Tibetan gazelle, Tibetan argali, Ladakh arial, ठीक है, two species of musk deer, hangul, three species of goral, serow, takin, ठीक है, ये सारे के सारे जो है यहाँ पर पाए जाते हैं, तो इसलिए इन एरियाज को कंजर्व करना जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। High altitude lakes and bogs provide breeding grounds for a variety of avifauna. Avifauna मतलब बर्ड्स, ठीक है ना, including the black, black necked crane, bar headed geese, Brahminy ducks and brown headed gulls. तो बेसिकली ये इस तरीके की चीज है जो आपको ऐसा याद रखने की जरूरत नहीं है, मतलब कौन कौन से हैं। पर हाँ, जैसे कभी मेंस में अगर आप जैसे मान लीजिए सवाल पूछा जाए या आपसे कहीं पर ये सवाल पूछा जाए कि हाई एल्टीट्यूड रीजन को या फिर जो ये 3000 मीटर से ऊपर की ऊंचाई वाला एरिया है हिमालयाज में और ट्रांस हिमालयाज में, उसको कंजर्व क्यों करना है, कंजर्वेशन करने की उसको इंपॉर्टेंस क्या है, तो आप बता सकते हैं कि वहाँ पर कुछ इस तरीके की जो हाईली एंडेंजर्ड पॉपुलेशन है, ठीक है ना, हाईली एंडेंजर्ड पॉपुलेशन है वो वहाँ पर पाई जाती है, तो इसलिए इसको क्या करना है, कंजर्व करना जो है वो जरूरी है। ठीक, इंडिया ने जो है इंटरनेशनल एग्रीमेंट जो कि प्रमोट करता था conservation of high altitude wild life species such as the snow leopard, उसको रेटिफाई किया हुआ है, यानी कि उस पर अपनी मंजूरी जो है वो दी हुई है। ठीक है, इसके बाद 2003 में क्या हुआ है, the convention on migratory species included the snow leopard as a concerted action species under its appendix 1। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे snow leopard जो है वो आज की डेट पे जो सीएमएस है, that is convention on migratory species में अपेंडिक्स 1 के अंतर्गत है। ठीक है, इसके बारे में साइट्स, ये जो सीएमएस वगैरह इसके बारे में हम लोग आगे जाके पढ़ेंगे। सिमिलरली 2003 में ही जो साइट्स है, that is convention on international trade in endangered species, इसने क्या करा है, expanded the scope of CITES tiger enforcement task force to include all Asian big cats including the snow leopard. तो snow leopard जो है वो इसके अंतर्गत भी अब आता है, साइट्स के अंतर्गत भी। ठीक है, in both the cases representatives of MOEF, that is Ministry of Environment and Forest, played a vital role in elevating the conservation prominence of the snow leopard internationally. ठीक है, तो इसमें जो है मतलब इसका इंटरनेशनली जो snow leopard की कंजर्वेशन है इसको बढ़ाने के लिए जो ये था ministry of environment and forest, इसके जो ऑफिशियल्स वगैरह थे, जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे, उन्होंने काफी एक इंपॉर्टेंट रोल, महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। ठीक है, each state will select one biologically important site and develop a science based participatory conservation program in that site in the first 5 years of Project Snow Leopard, and this will be subsequently expanded to include other biologically important sites. तो बेसिकली क्या करने की बात की जा रही है वो यहाँ पर लिखा गया है कि हर राज्य क्या करेगा, एक बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंट साइट को जो है वो सेलेक्ट करेगा और वहाँ पर इस तरीके का एक साइंस बेस्ड, यानी कि आप कह सकते हैं कि साइंटिफिक तरीके से और पार्टिसिपेटरी कंजर्वेशन प्रोग्राम रहेगा, यानी कि कम्युनिटी का रोल यहाँ पर रहेगा। ठीक है, और उस साइट में जब project snow leopard वहाँ पर लागू हो रहा है तो उसके पहले 5 साल में इस तरीके की चीजें वो करेगा कि एक साइट छांटेगा, साइट चूज करेगा और साथ ही साथ एक इस तरीके का साइंटिफिक और पार्टिसिपेटरी कंजर्वेशन प्रोग्राम को डेवलप करेगा। ठीक है, और उसके बाद फिर बायोलॉजिकली अदर इंपॉर्टेंट साइट्स को भी वहाँ पर जो है इंक्लूड धीमे धीमे किया जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद आगे देखिए, अगला है Secure Himalaya. ये क्या है? This project was launched by Ministry of Environment, Forest and Climate Change in collaboration with the UNDP, that is United Nations Development Programme. This plan intends to conserve the snow leopards by protecting their habitats and improve the ecology of Himalayan ranges and lives of the mountain communities. और इसमें कौन-कौन से स्टेट्स हैं? That is Himachal, Jammu and Kashmir, Uttarakhand and Sikkim. ठीक, फोकस एरियाज इसके क्या-क्या है? Strengthening and improving protected area network. जो प्रोटेक्टेड एरिया नेटवर्क है उनको स्ट्रेंथन करना है, उनको इंप्रूव करना है। Landscape level approach for wild life conservation, wild life conservation के लिए लैंडस्केप लेवल अप्रोच लगानी है। Control of poaching and illegal trade in wild life, ठीक है, वाइल्ड लाइफ में जो इलीगल ट्रेड हो रहा है, जो पोचिंग हो रही है, यानी कि जिनका शिकार वगैरह हो रहा है, उसको कंट्रोल करना है। ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कंफ्लिक्ट्स को रोकना है, उससे मिटिगेट करना है, ठीक है। और management of tourism in wild life areas, wild life areas में जो टूरिज्म है, जो पर्यटन है, उसको भी मैनेज करना है, ठीक है। This is about the project Himalaya, ठीक है, सॉरी Secure Himalaya, ठीक है। इसके बाद अगला जो एक प्रोजेक्ट है that is related to the sea turtle, ठीक है। सी टर्टल का एक प्रोजेक्ट है, देखिए, significant proportion of the world's olive ridley turtle, olive ridley turtle की जो पॉपुलेशन है that migrates every winter to Indian coastal waters for nesting mainly at the eastern coast, ठीक है। ईस्टर्न कोस्ट में जो है जनरली ये पाए जाते हैं। और ऑलिव रिडली टर्टल्स के बारे में आपको बता दूं, ये आपने अगर कभी पिछले एक दो सालों में अगर न्यूज में ध्यान दिया है तो उड़ीसा में बहुत ज्यादा पाया जाता है, ठीक है। उड़ीसा में जो है बहुत ज्यादा पाया जाता है, that is olive ridley turtles. सर्दियों के महीने में इंडिया का जो कोस्टल वाटर्स है वहां पर ये आ जाते हैं, मेनली क्या करने, नेस्ट करने, मतलब वहां पर अपना, अ, अंडे वगैरह देने, फिर उनसे यंग वंस पैदा करने के लिए, ठीक है। With the objective of conservation of olive ridley turtles and other endangered marine turtles, Ministry of Environment and Forest initiated a sea turtle conservation project in collaboration of UNDP in November 1999 with Wildlife Institute of India Dehradun as the implementing agency. ठीक है, तो किसने बनाया है ये ध्यान रखेंगे, मिनिस्ट्री ऑफ environment फॉरेस्ट, ठीक है, किसके साथ बनाया है, यूएनडीपी के साथ। कब बनाया है, 1999 में। मंथ उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है याद रखने के लिए। और इसका जो इंप्लीमेंटिंग एजेंसी है वो कौन है, that is your W I I, that is Wildlife Institute of India Dehradun, ठीक है। The project is being implemented in 10 coastal states of the country with special emphasis in the state of Odisha. मैंने आपको पहले ही बताया कि उड़ीसा में ये जो ऑलिव रिडली टर्टल्स हैं ये सबसे ज्यादा पाए जाते हैं, तो इसलिए स्पेशल एम्फेसिस जो है वो इसी पर दिया जा रहा है, ठीक है।
The project has helped in preparation of inventory map of breeding sites, inventory map of breeding sites of sea turtles, identification of nesting and breeding habitats along the shorelines, migratory routes taken by sea turtles, development of guidelines to safeguard and minimize the turtle mortality, development of national and international cooperative and collaborative action for sea turtle conservation, developing guideline plans for tourism in sea turtle areas, and developing infrastructure and human resources for sea turtle conservation. तो ये सारी की सारी बातें जो है इसमें करने की बात की जा रही है, ठीक है। One of the important achievements have been demonstration of use of satellite telemetry to locate the migratory routes of olive ridley turtles in the sea and sensitizing the fishermen and state government for the use of turtle exclusion device in fishing trawlers to check turtle mortality in fishing net. ठीक है, तो इंपॉर्टेंट एक अचीवमेंट क्या रहा है कि सैटेलाइट टेलीमेट्री का यूज करके ऑलिव रिडली टर्टल्स का जो माइग्रेटरी रूट है, यानी कि वो किस रास्ते से माइग्रेट करते हैं, वो लोकेट करने की बात की जा रही है। और साथ ही साथ जो फिशरमैन है, यानी कि जो मछुआरे हैं और जो स्टेट गवर्नमेंट है, उनको इसको लेकर थोड़ा सा सावधानी बरतने की बात की गई है कि आप लोग जो है टर्टल एक्सक्लूजन डिवाइस का यूज करें जब भी आप फिशिंग वगैरह करते हैं, ठीक है, जब भी आप मछली वगैरह पकड़ते हैं तो टर्टल एक्सक्लूजन डिवाइस का यूज करें, सो दैट कि जो टर्टल की मोर्टेलिटी है, जो फिशिंग नेट होता है, यानी कि जो आपका मछली पकड़ने वाला जाल होता है, उसमें ये टर्टल इस तरीके से ना फंसे और इनको फिर नुकसान ना हो, ठीक है। इसके बाद अगला जो एक प्रोजेक्ट है that is related to the Indian crocodile, ठीक है, Indian crocodile conservation project. Indian crocodile conservation project has pulled back the once threatened crocodilians from the brink of extinction and placed them on a good path of recovery. तो Indian Crocodile Conservation Project ने क्या किया है कि जो ये क्रोकोडाइल एक बार विलुप्त होने की कगार पर आ गए थे, एक्सटिंक्ट होने के कगार पर आ गए थे, अब इनको वापस जो है रिकवरी के पाथ पर डाल दिया है, ठीक है। The project has not just produced large number of crocodiles but has contributed towards conservation in a number of related fields as well, ठीक है। तो सिर्फ और सिर्फ इन्होंने क्रोकोडाइल्स का ही लार्ज नंबर प्रोड्यूस नहीं किया है, लेकिन साथ ही साथ रिलेटेड फील्ड्स में भी कंजर्वेशन इसमें किया जा रहा है। इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या है? To protect the remaining population of crocodilians in their natural habitat by creating sanctuaries, ठीक है। जो बची हुई पॉपुलेशन है किसकी, क्रोकोडाइल्स की, उनको उनके ही जो नेचुरल हैबिटेट है वहां पर सेंचुरीज बनाकर प्रोटेक्ट करने की बात की जा रही है। अगला है to rebuild natural population quickly through grow and release और rear and release technique. More than 700 crocodiles have been restocked, about 4000 was gharial, ठीक है, 1800 थे मगर और 1500 थे सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल। तो ये तीन प्रकार के क्रोकोडाइल जो है वो इंडिया में पाए जाते हैं, ध्यान रखिएगा, दैट इज घड़ियाल, मगर एंड सॉल्ट वाटर, ठीक है। तो इसमें दो चीज थी, या तो ग्रो एंड रिलीज, यानी कि आप या तो उनको पैदा कीजिए, ठीक है, और रिलीज कर दीजिए, या फिर दूसरा था रेयर एंड रिलीज, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। आपसे ये पूछा जा सकता है कि ग्रो एंड रिलीज और रेयर एंड रिलीज, ठीक है, रेयर एंड रिलीज जो है ये किस प्रोजेक्ट के अंतर्गत थे, तो आपको ध्यान रखना है that is Indian crocodile conservation project, ठीक है। कैप्टिव ब्रीडिंग को प्रमोट करने की बात की जा रही है। कैप्टिव ब्रीडिंग का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया है क्या होता है, ठीक है, कि किसी एक जगह पर यानी कि वाइल्ड एरिया से इनको किसी एक प्रोटेक्टेड एरिया में लाया जाता है और वहां पर फिर इनकी ब्रीडिंग कराई जाती है, that is known as captive breeding. इसके बाद to take up research to improve management, research करने की बात की जा रही है ताकि मैनेजमेंट को सुधारा जा सके, इंप्रूव किया जा सके। To build up a level of trained personnel for better continuity of the project through training imparted at project sites and through the erstwhile Central Crocodile Breeding and Management Training Institute Hyderabad, ठीक है, यानी कि एक ट्रेंड पर्सनल का एक लेवल बनाने की बात की जा रही है ताकि जो है प्रोजेक्ट को बेहतर तरीके से कंटिन्यू किया जा सके, ठीक है ना। और कैसे होगा, सेंट्रल क्रोकोडाइल ब्रीडिंग और मैनेजमेंट ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट जो है हैदराबाद, उसके थ्रू इसको करवाया जाएगा, ठीक है। अगला जो है that is to involve the local people in the project intimately, वही बात है, लोकल कंजर्वेशन की बात यहां पर भी की जा रही है, कम्युनिटी कंजर्वेशन की बात यहां पर भी की जा रही है, ठीक है। चलिए, तो इसके बाद जो मतलब आज इसको हम इतना ही रखते हैं, इसका जो लास्ट पार्ट रहेगा जिसमें अब हमें एक दो स्पीशीज के बारे में और बात करनी है, उसके बारे में हम लोग अगले पार्ट में बात करेंगे और अगले पार्ट में ये जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is OOkul G S UPSC discussion forum, इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप वीडियोस के नीचे जो कमेंट सेक्शन होता है वहां पर भी अपने जो भी डाउट्स वगैरह है, जो भी क्वेरीज है, वो हमसे वहां पर भी पूछ सकते हैं। इस पूरे के पूरे वीडियो सीरीज का जो फुल कोर्स है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस साथ ही साथ chapter wise notes, chapter wise quizzes जो है वो भी मिल जाएंगे। तो उसके लिए आपको करना क्या है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया हुआ है उसके थ्रू जाके आप इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। कोर्स में एनरोल करने में या कोर्स को एक्सेस करने में हमारी वेबसाइट के थ्रू अगर आपको कोई भी टेक्निकल क्वेरी आप फेस कर रहे हैं तो आइदर आप हमसे व्हाट्सएप के थ्रू इस नंबर पर या फिर हमारी जो ईमेल आईडी है that is support at the rate OOkul dot C O, उस पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए आप हमें फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, लिंक्डइन पे और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो मिलेंगे अगले लेक्चर में, इस चैप्टर को हम लोग कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.